मेरा नाम है Satyam and you are watching India's number one Hindi gay stories channel. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस के अपडेट आपको समय पर मिलते रहें।
अपने ख्यालों में खोया रोहित बारिश में भीगता हुआ चलता जा रहा था। उसके बदन पे गिरती हर बारिश की बूंद जैसे उसके मन के घावों को भर रही थी। रोहित ने आंखें बंद कर ली और अभी भी वो चल रहा था। उसकी आंखों के सामने काफ़ी तेज़ रोशनी सी आई। रोहित ने अपनी आंखें खोली, पर उसकी आंखें खोलने से पहले ही एक कार के अचानक से ब्रेक लग गए। कार से एक लड़की उतरी। वो जोरों से रोहित पे चिल्लाई, अरे अंधे हो क्या? मेरी गाड़ी ही मिली थी मरने को। रोहित ने आंखें खोली और वो लड़की उसे हैरानी से देख रही थी। उसके चेहरे पे कोई भी शिकन तक नहीं थी। ये लड़की बड़ी बड़ी हैरान आंखों से उसको देख रही थी और फिर बोली, क्या हुआ भाई? कहाँ खोए हो? किस ख्याल में हो जो अपनी ज़िंदगी की भी परवाह नहीं कर रहे? रोहित बिना कुछ बोले वहां से आगे बढ़ गया। ट्रैफिक काफ़ी हो गया था रोहित की वजह से। लोग बुरी तरह से चीख चिल्ला रहे थे, पर वो तो जैसे सोया हुआ था। एक आदमी ने उसका हाथ पकड़ा और बोला, माफ़ी मांग मैडम से। रोहित फिर भी आगे बढ़ गया। इस पर उस आदमी ने रोहित को मारने के लिए हाथ छोड़ा। उस आदमी को ऐसे गुस्सा करते देख वो लड़की उस आदमी से बोली, सुनिए, ज़्यादा हीरोगिरी करने की ज़रूरत नहीं, मेरा मैटर है, मैं खुद ही निपटा लूँगी। वो आदमी चुपचाप दुम दबा के वहाँ से निकल गया। लड़की वापस जाके अपनी कार में बैठ गई और रोहित अपने रास्ते में आगे बढ़ता चला गया। अगली सुबह जल्दी जल्दी में रोहित अपने घर से निकला। उसने माँ से, पापा से आशीर्वाद लिया और अपने वॉलेट में रखी तस्वीर को चूमा। आज उसकी जॉब के लिए इंटरव्यू था। वो इंडिया की जानी मानी आईटी कंपनी में इंटरव्यू देने जा रहा था। उसे कोई आइडिया नहीं था कि आगे क्या होने वाला है। रोहित ने ऑनलाइन ऑटो बुक कर लिया, पर वो आया ही नहीं। रोहित रोड पे खड़े काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहा था, कोई नहीं आया। फिर उसने रोड पे खड़े ऑटो को रोका और उससे पूछा, भाई साइबर हब चलोगे क्या? ऑटो वाला तुरंत तैयार हो गया। रोहित अपने ख्यालों में था कि उसे अचानक मस्ती सूझी, पर उसने अपने आप को रोक लिया। वो ऑफिस पहुंचा, वहां इंटरव्यू के लिए अपना इंतज़ार करने लगा।
उसको सेकंड फ्लोर पे जाने को कहा गया। वो सेकंड फ्लोर पे गया। उसकी बारी आई, वो अंदर रूम में आ गया। वहाँ एक हैंडसम सा आदमी बैठा हुआ था। रोहित ने अपना इंट्रोडक्शन दिया और उस आदमी ने बताया कि वो प्रियम है, आईटी में मैनेजर, और रोहित अब से प्रियम के अंडर ही काम करेगा। रोहित को इसके बाद एचआर के पास जाना था सैलरी डिस्कशन के लिए। रोहित वेट कर रहा था। फिर एचआर प्रिया ने रोहित को बुलवाया। रोहित अंदर गया और प्रिया हैरानी से उसे देख रही थी। रोहित को लगा उसके चेहरे पर कुछ लगा हुआ है, तो वो यहाँ वहाँ देखकर अपने चेहरे को देखने की कोशिश करने लगा। पर फिर प्रिया बोली, ओह शिट, आप तो कल वही वाले आदमी हो ना जो बारिश में भीग रहा था। रोहित एकदम खामोश हो गया। प्रिया बोली, चलिए छोड़िए, जाने देते हैं, इंटरव्यू कंटिन्यू करते हैं। रोहित ने अपना इंट्रोडक्शन दिया, अपने बारे में डिटेल्स बताई, सब कुछ बताया। पर प्रिया फिर से बोली, एक सवाल पूछूं आपसे पर्सनल, आप कल कहाँ और किस ख्याल में खोए थे जो आप बारिश में ध्यान भी नहीं दे रहे थे सड़क पे चलती हुई गाड़ियों पे? रोहित ने इग्नोर कर दिया, प्रिया ने भी इग्नोर कर दिया और वो वहाँ से बाहर निकला। रोहित की जॉब फाइनल हो चुकी थी। रोहित ने ऑटो को हाथ दिखा और ऑटो में बैठ गया। ऑटो वाला रोहित से पूछा, कहाँ जाना है? रोहित ने अपने घर का पता बोला और ऑटो चल दिया। उद्योग विहार से होता हुआ ऑटो जा रहा था। रोहित को दिमाग में अचानक फिर से वही मस्ती आई जो उस वक्त आई थी। रोहित ने ऑटो वाले से पूछा, भैया यहाँ कहीं अंडरवियर की दुकान होगी? क्योंकि हमारी साइड तो बिकते ही नहीं और अब मेरे पहनने के लिए कुछ है नहीं। ऑटो वाला थोड़ी देर खामोश रहा और फिर बोला, ठीक है भैया, हम आपको लेके चलते हैं। रोहित मन ही मन बहुत खुश हो गया। ऑटो वाले ने एक सुनसान रास्ते पे ऑटो मोड़ा और वहाँ से धीरे धीरे करके ऑटो चलाना शुरू किया। ऑटो वाला रोहित से पूछा कि आप कौन सी अंडरवियर पहनते हो? बॉक्सर वाली पहनते हो, लंबी वाली पहनते हो या फिर छोटी वाली? रोहित बोला, वो डिपेंड करता है, जब जैसा मन तब वैसा पहन लेता हूँ। ऑटो वाले ने एक दुकान के बाहर ऑटो को लाके रोका। रोहित ऑटो से उतरा और दुकान में अंदर चला गया। वहाँ वो अंडरवियर खरीद रहा था। उसने दुकानदार से पूछा, क्या लाल रंग का अंडरवियर होगा आपके पास? दुकानदार ने काफ़ी ढूंढा पर उसे नहीं मिला। फिर उसने रोहित से कहा, एक काम करिए, आप ये वाला ले लीजिए। उसने एक प्रिंटेड लाल और काला निकाल के रोहित को दिया, जो कि रोहित को काफ़ी अच्छा लगा। रोहित ने वो अंडरवियर लिया, पैसे पे किए और ऑटो में आके बैठ गया। रोहित चुपचाप बैठा था कि ऑटो वाला बोला, मिल गया भैया अंडरवियर, देखें कैसा लिया आपने।
रोहित ने उसको अंडरवियर खोल के दिखाया और ऑटो वाले ने उसका अंडरवियर देखा। फिर ऑटो वाले ने ऑटो स्टार्ट किया और वो ऑटो लेके चल दिया। रोहित के घर के बाहर कुछ ही देर में दोनों पहुंच गए थे। ऑटो वाले ने रोहित से पूछा कि बताइए और अंदर तक छोड़ दूं क्या? रोहित ने कहा, नहीं नहीं, बस यहीं तक। और रोहित अपनी बिल्डिंग के बाहर उतर गया ऑटो वाले से ये कहते हुए, मैं थर्ड फ्लोर पर रहता हूँ, रूम नंबर 102 में। ऑटो वाला ऑटो मोड़कर वहाँ से चला गया। रोहित ऊपर गया और वो अपनी की हुई इस मस्ती पर बड़ा खुश हो रहा था कि अचानक से उसे फिर कुछ याद आया और उसकी आंखों में फिर से आंसू आ गए। दरअसल हुआ ये था, रोहित जिस लड़के से प्यार करता था, जो कि उसका बचपन का प्यार था, दोनों बचपन से जवानी तक एक साथ रहे, हर कुछ, सब कुछ, यहाँ तक कि कुछ भी बाकी ही नहीं था उनके बीच। ऐसा रिश्ता था उनका, इतना प्यार था, इतनी दोस्ती थी और इतना विश्वास भी। लेकिन जैसे जैसे वक्त बदलता गया, रोहित का प्यार, रौनक बदलने सा लगा। उसे किसी और से प्यार होने लगा, ऐसा रोहित को लगा। रोहित को लगा शायद वो गलत है, तो उसने खुद को डांटा, समझाने की कोशिश की, पर जितना वो खुद को समझाता गया उतना ही उसका विश्वास बढ़ता गया कि अब वो किसी और का हो चुका है। एक बार रोहित ने अपने बॉयफ्रेंड को एक लड़की के साथ बाइक पे जाते देखा। ये देख रोहित अंदर से खौल गया। उसने सोचा कि वो उससे बात करेगा। रोहित उसके घर गया उससे बात करने, तो वो उसको खेतों में ले गया। रोहित और उसका बॉयफ्रेंड दोनों खेत में थे। उसके बॉयफ्रेंड ने रोहित के साथ मनमर्जी करनी चाहिए तो रोहित ने रोक दिया। उसका बॉयफ्रेंड बोला, क्यों मना क्यों कर रहे हो, तुम्हें तो यही चाहिए ना। रोहित बोला, नहीं, प्यार भी एक चीज़ होती है और प्यार से बढ़कर कुछ नहीं होता। मैंने तुमसे प्यार किया, बदले में तुम मुझे ये दे रहे हो, धोखा। रोहित का बॉयफ्रेंड बोला, ज़्यादा बकवास करने की ज़रूरत नहीं है, मेरी ज़िंदगी में तुम्हें रहना है तो रहो ऐसे ही, वरना रहने की ज़रूरत नहीं, तुम जैसे और भी मिल जाएंगे। तब से रोहित ने उसको छोड़ दिया, पर उसके बाद से रोहित का नेचर ऐसा बदला कि वो किसी पे विश्वास नहीं करता था। उसके लिए भी अब हर कोई टाइम पास बन चुका था। जैसे उसने ऑटो वाले के साथ टाइम पास किया, ऐसे ही वो हर किसी के साथ अब टाइम पास करने लगा था। तो दोस्तों, कभी भी किसी को धोखा मत दो, क्योंकि आपका धोखा किसी की पूरी लाइफ बदल सकता है। कहानी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।